अभ्यास चौवन, नियम 171 से 174 शब्दकोश 1325 प्लस 25 बराबर 1350 व्याकरण। कोष्ठक में क इसके नीचे लकीर है। आम्रः आम। रसालः आम। दाडिमः अनार। पनसः कटहल। जम्बवीरः नींबू। उदुम्बरः गूलर। अश्वत्थः पीपल। निम्बः नीम। पूगः सुपारी। बिल्वः बेल। वातादः बादाम। द्राक्षा अंगूर। बदरी बेर। कदली केला। कदली फलम केला। नारिकेल फलम नारियल। सेव फलम सेव। नारंग फलम नारंगी संतरा। आम्रलम दृढ़ बीजम अमृत फलम अमरूद। उन्नीस। कोष्ठक में ख इसके नीचे लकीर है। तन फैलाना एक। कोष्ठक में ग इसके नीचे लकीर है। तूष्णीम चुप। अकस्मात अचानक। नित्यम नित्य। शीघ्रम शीघ्र। पश्चात बाद में। पाँच। सूचना, आम्र से वाताद वृक्ष अर्थ में रामवत, फल अर्थ में गृहवत। व्याकरण, तन धातु अपत्यार्थक तद्धित प्रत्यय फल वर्ग। अण। एक। तन धातु के दोनों पदों में दसों लकार के रूप स्मरण करो। देखो धातु रूप अट्ठावन। सूचना आम्रादि शब्द वृक्ष वाचक होने पर पुल्लिंग होते हैं, फलवाचक होने पर नपुंसकलिंग। अंत में फलम लगाकर भी फलवाचक बनते हैं, जैसे आम्रह, आम का पेड़, आम्रम या आम्रफलम, आम आदि। नियम 171 ये नियम महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके आगे स्टार का चिन्ह बना है। तस्यापत्यम। अपत्य पुत्र या पुत्री दोनों को कहते हैं। अपत्य अर्थ में शब्द के बाद प्रायः अण, अप्रत्यय लगता है। अण का अशेष रहता है। शब्द के सर्वप्रथम स्वर को वृद्धि होती है, अर्थात अ को आ, इ, ई को ए, उ, ओ को औ, री को आर, अंतिम उ को ओ होगा। जैसे वसुदेव का पुत्र वासुदेव कृष्ण, पांडु का पुत्र पांडवः। कुरु के पुत्र कौरवः, पृथ कुंती के पुत्र पार्थः, रघु का पुत्र राघवः, पुत्र का पुत्र पौत्रः, शिव का पुत्र शैवः, विष्णु का पुत्र वैष्णवः।
इनके रूप राम की तरह चलेंगे, स्त्रीलिंग में ई लगाकर नदी के तुल्य। नियम एक सौ बहत्तर। ये नियम महत्वपूर्ण है क्योंकि इस नियम के आगे स्टार का चिन्ह लगा है। अत इय। अकारांत शब्दों से कुछ शब्दों को छोड़कर अपत्य अर्थ में अंत में इय प्रत्यय होता है। इय का इ शेष रहता है। शब्द के प्रथम स्वर को वृद्धि। हरि के तुल्य रूप चलेंगे, जैसे दशरथ का पुत्र दाशरथि, राम, दक्ष का दाक्षी, सुमित्रा का सौमित्री, लक्ष्मण, द्रोण का द्रोणी ही अश्वत्थामा। नियम एक सौ तिहत्तर। ये नियम महत्वपूर्ण है क्योंकि इस नियम के आगे स्टार का चिन्ह बना है। दित्य दित्या। कुछ शब्दों में अपत्य अर्थ में अंत में य प्रत्यय लगता है। शब्द के प्रथम स्वर को वृद्धि। रामवत रूप चलेंगे, जैसे दिति के पुत्र दैत्याः, अदिति के पुत्र आदित्यः। प्रजापति प्राजापत्यः, गर्ग गार्ग्यः, वत्स वात्स्यः। नियम एक सौ चौहत्तर। ये नियम महत्वपूर्ण है क्योंकि इसके आगे स्टार का चिन्ह बना है। स्त्रीभ्यो ढक। स्त्रीलिंग शब्दों से अपत्य अर्थ में अंत में ए ये लगता है। कुछ शब्दों को छोड़कर शब्द के प्रथम स्वर को वृद्धि, जैसे कुंती के पुत्र कौंतेयाह, युधिष्ठिर आदि, माद्री के पुत्र माद्रेय, नकुल, सहदेव, राधा का पुत्र राधेय, कर्ण, द्रौपदी के पुत्र द्रौपदेयाः, गंगा का पुत्र गांगेय, विनता का पुत्र वैनतेय, गरुड़। पृष्ठ 109। अन धातु अपत्यार्थक तद्धित प्रत्यय फलवर्ग अभ्यास चौवन। एक उदाहरण वाक्य। एक आम्रः दाडिमः पनसा उदुम्बरा अश्वत्थः निम्बः बिल्वाश्च अस्मिन् उद्याने सन्ति। दो अहम् आम्राणि दाडिमानि सेवफलानि नारङ्गफलानि पनसानि पूगानि वातादानि द्राक्षाफलानि कदलीफलानि च प्रायः भोजनस्य पश्चात् भक्षयामि। तीन तूष्णीं तिष्ठ। चार सो अकस्मात् आगतः। पाँच दाशरथेः वासुदेवस्य पाण्डवानां कौरवाणां सौमित्रेः राधेयस्य च एतानि चित्राणि सन्ति। छे सवस्त्राणि तनोति तनोतु अतनोत् तनुयात् तनिष्यति च।
दो, संस्कृत बनाओ। क, एक, मेरे गाँव में आम, अनार, कटहल, नींबू, गूलर, पीपल, नीम, सुपारी, बेल, केला, बेर और नारियल के पेड़ बहुत हैं। दो, भोजन के बाद फल खाओ। तीन, वह प्रायः आम, सेब, अनार, संतरा, कटहल, नींबू, बेल, बादाम, अंगूर, केला, नारियल और सुपारी खाता है। चार, ये आम, सेब, अंगूर, केले और अमरूद बहुत मधुर हैं। पाँच, बेर और गूलर कम खाओ। छह, सेब, बादाम, केला और संतरा स्वास्थ्य लाभ के लिए बहुत उत्तम है। सात, यहाँ चुप बैठो। आठ, पिताजी अकस्मात आ गए। नौ, व्यायाम, संध्या और अध्ययन नित्य किया करो। दस, मेरी तीन पुस्तक शीघ्र लाओ। ग्यारह, भोजन के बाद विद्यालय जाना। बारह, महाभारत के युद्ध में वासुदेव, तीनों कुंती के पुत्र, दोनों माद्री के पुत्र, राधा के पुत्र कर्ण, द्रोण पुत्र अश्वत्थामा और द्रौपदी के पुत्र थे। तेरह, सुमित्रा के पुत्र लक्ष्मण दाशरथी राम के साथ वन को गए। ख, चौदह, राम वस्त्र फैलाता है। पंद्रह, तू ज्ञान को फैलाता है। सोलह, मैं धर्म को फैलाता हूँ। सत्रह, देवदत्त विद्या को फैलावे। अठारह, तूने सत्य को फैलाया। उन्नीस, वह अपनी विद्या को फैलाएगी। बीस, मैं अपने गुणों को फैलाऊँगा। तीन, अशुद्ध। एक, कौन्तेयः माद्री राधि द्रोणः। शुद्ध है कौन्तेयः माद्रेयौ राधेयः द्रोणिः। देखिए नियम एक सौ बहत्तर और एक सौ चौहत्तर। अशुद्ध दो, तनति, तनतु, तनेत। शुद्ध होगा तनोति, तनोतु, तनुयात। नियम धातु रूप। चार, अभ्यास क। दो ख को बहुवचन बनाओ। ख, तन धातु के दोनों पदों के दसों लकारों के पूरे रूप लिखो।
ग, इन शब्दों के पुत्रवाचक शब्द बनाओ। वसुदेव, दशरथ, पांडु, कुरु, पुत्र, सुमित्रा, द्रोण, दिति, अदिति, प्रजापति, गर्ग, कुंती, पृथा, रघु, राधा, द्रौपदी, गंगा, विनता। और पाँच वाक्य बनाओ। आम्रः, आम्रम, दाडिमः, दाडिमम, नारिकेलः नारिकेल फलम तूष्णीम। अकस्मात् नित्यं शीघ्रं पश्चात्। तनोति, तनोतु, अतनोत, तनुयात। इसी के साथ अभ्यास चौवन समाप्त, पृष्ठ 110। अभ्यास पचपन, नियम 175 से 178 व्याकरण, शब्दकोश 1350 प्लस 25 बराबर 1375। कोष्ठक में क, इसके नीचे लकीर है, कंचुकः, कुर्ता। उत्तरीय, एक चादर, दो दुपट्टा। कंबलः, कंबल। नीशारः, रजाई। पादयामः, पायजामा। तूलः, रुई। शाटिका, साड़ी। शय्या, बिस्तर। खाट, रशना, कमरबंद, नाड़ा। उपानह, जूता। उष्णीषम, पगड़ी। अंग प्रोक्षणम, अंगोछा। शिरस्कम, टोपी। अधोवस्त्रम, धोती। मुख प्रोक्षणम, रूमाल। कटिसूत्रम, करधनी, मेखला। उपधानम, तकिया। अवगुंठनम, घूंघट। अठारह। कोष्ठक में ख, इसके नीचे लकीर है। क्री, खरीदना। बिक्री, बेचना। बंध, बांधना। मंथ, मथना। अश, खाना। मुश, चुराना। क्लेश, दुख देना। सात। वि प्लस क्री आत्मनेपद है। सूचना, क, कंचुकः से तुलह रामवत। ख, क्री से क्लेश, क्री के तुल्य। व्याकरण, क्री धातु अन्य तद्धित प्रत्यय, जात, भव आदि। एक, क्री धातु के दोनों पदों के दसों लकारों के पूरे रूप स्मरण करो। देखो धातु रूप साठ। नियम एक सौ पिछहत्तर। तत्र जातः तत्र भवः।
उत्पन्न होना या होना अर्थ में अण आदि प्रत्यय होते हैं। एक, कुछ शब्दों के अंत में अप्रत्यय लगता है। प्रथम स्वर को वृद्धि जैसे सतुघ्न जातः स्त्रोघ्न। स्त्रुघ्न निवासी, मथुरा में उत्पन्न माथुरा, कान्यकुब्ज में उत्पन्न कान्यकुब्ज। सिंधु, एक समुद्र, दो सिंध प्रांत में होने वाला सैंधव। एक नमक और दो अश्व। दो, कुछ शब्दों के अंत में एक लगता है। प्रथम स्वर को वृद्धि, मासे भवः, मासिकः, षाण्मासिकः, वर्ष वार्षिकः, काल कालिकः, तात्कालिकः, प्रातःकालीनः, सायंकालीनः आदि कालीन वाले प्रयोग भी प्रचलित हैं।